हेलो इस्टुडेंट देखिए इस कोश्चन में क्या फाइंड करना है हमको तो इसको ग्राफिकली ठीक है प्लाउट करेंगे और नम्मर ओफ डिस्टिंक्ट डियालूट फाइंड करेंगे तो आपका यह फंक्शन जो है यह एफ एक्स इक्वाल टू यह आपका है 3X पावर 4 प्लस 4X क्यूब माइनस 12X स्क्वाइर प्लस 4 डिरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं क्योंकि इसी पॉइंट पर यह क्रिटकल पॉइंट जो होगा चाहिए मैक्सिमम भैल्यू देगा या मिनिमम भैल्यू देगा और टेंजेंट यह होगा इस पॉइंट पर हो क्या होगा पैरलल टू X एक्सिस होगा तो यहां पर इतने इन्फॉर्मेशन से यह क्वेश्चन स्वार्फ कर लेंगे 12X क्यू प्लस 12X स्क्वाइर माइनस 24X तो f डेरिवेटिव एक्स 12 कॉमन ले लिजे 12X तो यह होगा आपका X स्क्वाइर प्लस X माइनस 2 when f डेरिवेटिव एक्स इक्वाल टू 0 X इक्वाल टू क्या क्या मिलेगा 0 इसको अगर ओपेन कर लेंगे तो यह आपका होगा 12X X प्लस 2 इंटू X माइनस 1 तो 0, 1 और माइनस 2 यह 3 पॉइंट मिला कर प्लाउट कर लेते हैं तो देखिए इधार इंफिनिटी के दार से कर वा आएगा ठीक है और यहाँ भी इंफिनिटी पे उपर जाएगा कर लेकिन इस पॉइंट पे क्या देगा आपको एक चाइब मैकसिमा या मिनिमा वहल्यू देगा यहाँ पे तो अगर हम कर आपका साइन स्कीम देखेंगे तो इस साइट क्या हो जाएगा साइन स्कीम किसका देखते हैं तो इस साइट पॉइंट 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 प positive तो minima, positive से negative maxima, फिर negative से positive minima और कर्व ऐसे आपका चला गया यह हो गया आपका 4 degree का equation ठीक है 3 critical points जहाँ पे derivative आपका 0 होड़ा है यह point है यहाँ पे, tangent 1 0 है यहाँ पे और 1 1 यहाँ पे ठीक है ठीक है, तो यह 3 points यह कर्व ऐसे जा रहा है अब देखिए इस पे कितना बार कट किया है कर्व, 1, 2 3, 4 और 4 हो क्या है distinct है, तो how many distinct real roots of this equation, 4 ओके, thank you